हेलो गाइस, यदि आप लोग सोच रहे हैं या प्लानिंग कर रहे हैं Germany में आने के लिए तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही एक्साइटिंग न्यूज़ है, एक्साइटिंग इन्फॉर्मेशन है। आज आप लोगों को मैं बहुत अच्छा खुशखबरी सुनाने वाला हूं इस वीडियो में। फिलहाल में जर्मन गवर्नमेंट में एक नया Immigration Law अप्रूव किया है, पास किया है German Parliament में, और इस नए Immigration Law के माध्यम से अभी नॉन यूरोपियन लोगों के लिए बहुत आसान होने वाला है यहाँ Germany में आने का और जॉब करने का। तो गाइस, ये नया Immigration Law क्या है और इसका क्या रिक्वायरमेंट्स है, इसके बारे में इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ। तो ये नया Immigration Law है Chancenkarte, इसको जर्मन में Chancenkarte बोलते हैं और इंग्लिश में बोल सकते हैं opportunity card या ग्रीन कार्ड। तो इस ग्रीन कार्ड का क्या रिक्वायरमेंट्स है, इसको कुछ डिटेल आप लोगों को इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो गाइस, स्वागत है आप लोगों को मेरा यूट्यूब चैनल में फॉरेन लाइफ ब्लॉग Germany. मैं यहाँ Germany में रहता हूँ और मेरा यूट्यूब चैनल के माध्यम से बहुत सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, विशेष करके जॉब इन्फॉर्मेशन, स्टडी इन्फॉर्मेशन और German language information. विशेष करके जर्मन वीसा कैसे आप लोग यहाँ अप्लाई करेंगे, कैसे क्या रिक्वायरमेंट्स लगता है, कैसे जॉब वीसा अप्लाई कर सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स लगता है जॉब वीसा के लिए, या क्या कौन सा जॉब अवेलेबिलिटी है, कौन सा जॉब या कौन सा सेक्टर का जॉब अवेलेबिलिटी है यहाँ Germany में, सबका मैं यहाँ मेरा यूट्यूब चैनल के माध्यम से शेयर करता हूँ। तो जो कोई नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आने वाला वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। तो गाइस, यहाँ पर Germany में बहुत सारे जॉब वैकेंसी है और यहाँ पर लोग सब एल्डरली हो रहे हैं, ओल्ड हो रहे हैं, तो उन लोगों का भी जॉब खाली होने वाला है। इसलिए जर्मन गवर्नमेंट में नया Immigration Law पास किया है, अप्रूव किया है, और इस इमिग्रेशन नया Immigration Law के माध्यम से वो लोग बहुत सारे नॉन यूरोपियन लोगों को यहाँ पर इन्वाइट करेंगे जॉब के लिए, और यहाँ पर जो भी जॉब का वैकेंसी है उसको फिलअप करने के लिए कोशिश करेंगे। तो आप लोग यहाँ इस Chancenkarte के माध्यम से आप लोगों को job seeker visa मिलेगा वन ईयर के लिए, बिना कोई जॉब agreement या बिना कोई जॉब invitation से। और यहाँ पर आप लोग आ सकते हैं one year job seeker visa से, और ड्यूरिंग this one year आप लोग अपना डिग्री या अपना qualification के हिसाब से जॉब ढूंढेंगे और जॉब कर सकते हैं। उसके बाद यदि आप लोग जॉब नहीं भी मिल रहा है जॉब अपना qualification के हिसाब से, तो आप लोग पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं वीकली ट्वेंटी आवर्स, और अपना जो भी खर्चा है उसको आप लोग उठा सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान होने वाला है आप लोगों के लिए यहाँ पर Germany आने के लिए और जॉब करने के लिए। यदि जब आप लोग जॉब मिल जाता है अपना qualification के हिसाब से, तो आप लोग अपना Job seeker visa को लॉन्ग वीसा बना सकते हैं और यहाँ पर सेटल हो सकते हैं।
तो गैस, इस Chancenkarte या opportunity card के माध्यम से बहुत ही आसान होने वाला है यहाँ Germany में आने का और जॉब करने के लिए। तो इसका फोर क्राइटेरिया है। पहला पॉइंट है German language, सेकंड पॉइंट है डिग्री या qualification, third point है एक्सपीरियंस, कम से कम तीन साल एक्सपीरियंस होना चाहिए जो भी जॉब कर रहे हैं अपना देश में। और फोर्थ पॉइंट है एज, ये एज में आप लोगों को थर्टी फाइव ईयर्स से नीचे होना चाहिए, उससे ऊपर होना नहीं चाहिए, नहीं तो आप लोग इसको इस Chancenkarte के माध्यम से नहीं आ सकेंगे। तो जर्मन लैंग्वेज का पहला पॉइंट है, तो जर्मन लैंग्वेज कम से कम आप लोगों को बी वन लेवल तक करना है, और आप लोग ज़्यादा भी लेवल किए हैं तो बहुत अच्छा है, प्लस पॉइंट है। और यदि आप लोग जर्मन लैंग्वेज में फ्लुएंस नहीं भी है लेकिन कम्युनिकेशन कर सकते हैं, रिप्लाई कर सकते हैं, तो आप लोगों को कोई चिंता करने के लिए ज़रूरत नहीं है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं इजीली। उसके बाद सेकंड पॉइंट है qualification. आप लोग यूनिवर्सिटी से डिग्री किए हैं, क्वालिफाइड किए हैं, तो और डिग्री यहाँ पर इस Chancenkarte के माध्यम से और रिकॉग्नाइज होने वाला है, अप्रूव्ड होने वाला है। और थर्ड पॉइंट है एक्सपीरियंस। आप लोग जो कोई भी जॉब कर रहे हैं और उसमें तीन साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो इस Chancenkarte में आप लोगों को आप लोगों के वीसा अप्लाई करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद एज तो बता दिया हूँ कि थर्टी फाइव ईयर्स एज होना चाहिए, ताकि आप लोग इस Chancenkarte में अप्लाई कर सकते हैं वीसा और यहाँ पर Germany में आ सकते हैं। तो गैस जैसे बता रहा हूँ कि इस Chancenkarte आप लोगों को वन ईयर जॉब वीसा के लिए मिलेगा, बिना कोई जॉब invitation और बिना कोई जॉब agreement से। यहाँ पर आप लोग आएंगे इस जॉब वीसा में, job seeker visa में, और अपना डिग्री के हिसाब से जॉब ढूंढेंगे Germany में और जॉब कर सकते हैं। और एक बार जॉब मिल गया आप लोगों को अपना qualification के हिसाब से, तो उसको वीसा, अपना वीसा को लॉन्ग टाइम वीसा बना सकते हैं, जॉब वीसा बना सकते हैं और यहाँ पर Germany में सेटल हो सकते हैं। और आप लोग जब तक नहीं मिल रहा है जॉब तब तक आप लोग पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं और अपना खर्चा उठा सकते हैं। तो इसका इस Chancenkarte फिलहाल में अप्रूव्ड हुआ है, लेकिन इसका इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। तो इसका बोल रहे हैं कि ये इसका Chancenkarte का इम्प्लीमेंट होने वाला है इस साल का एंड में या नए साल शुरुआत में होने वाला है इम्प्लीमेंट। तो आप लोग के लिए टाइम है अभी जर्मन लैंग्वेज सीखने के लिए, और जो भी रिक्वायरमेंट्स है आप लोगों उसको कंप्लीट करने के लिए थोड़ा टाइम है, तो आप लोग प्रिपेयर कीजिए ताकि आप लोग जब इसका इम्प्लीमेंट होगा तो आप लोग वीसा अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ Germany में आ सकते हैं। Chancenkarte का पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, तो आप लोगों को इस फोर क्राइटेरिया को आप लोगों को रिक्वायरमेंट्स को फिलअप करना है, तो आप लोग सिक्स पॉइंट पा जाते हैं, तो बहुत ही आसान से यहाँ Germany में जॉब सीकर मिलेगा और यहाँ पर Germany में आकर जॉब कर सकते हैं। तो गैस ये है Chancenkarte का इंफॉर्मेशन, opportunity card का इंफॉर्मेशन लिए। तो गैस जो कोई नए है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो भी कुछ नया इन्फॉर्मेशन आएगा इसके बारे में तो मैं अगले वीडियो बनाऊंगा और उसके उस वीडियो में आप लोगों को शेयर करूंगा। तो तब तक के लिए बिंदास रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। Tata, bye bye.